दोस्तों नमस्कार। आज मैं आपको एक बहुत अच्छी खबर देने वाला हूं, इसलिए इस वीडियो को आपको देखना चाहिए और इस वीडियो को सर्कुलेट करिए, क्योंकि आज की तारीख में ज्यादातर लोग इस बात से परेशान होते हैं कि अगर बीमार पड़ गए तो लंबे चौड़े हॉस्पिटल के बिल कौन देगा, पता नहीं कितना खर्चा होगा। दूसरी तरफ अगर पेशेंट एडमिट हो जाता है तो पता नहीं किस चीज का कितना टेस्ट का खर्चा, किस इलाज का खर्चा, डॉक्टर कितनी रसीद बना देंगे, कुछ पता नहीं लगता। एक डर, एक सहमी सी स्थिति हर पेशेंट की और उसके परिवार की होती है। लेकिन आज का वीडियो आपके लिए एक खुशखबरी लेके आएगा। मैं इसलिए इसको कह रहा हूं कि ये खुशखबरी है क्योंकि आने वाले छह हफ्तों में शायद एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हो जाए जिसके कारण देश को रिलीफ मिले, और अगर नहीं मिलता है तो आपको ये वीडियो इसलिए सर्कुलेट करना चाहिए और पॉलिसी मेकर्स तक पहुंचाना चाहिए, पॉलिटिशियंस तक पहुंचाना चाहिए, ताकि जो आपका हक है वो आपको मिल सके। उम्मीद है आपने वीडियो शेयर कर लिया होगा और अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया कर लीजिए। शुरुआत करते हैं कि अच्छी खबर क्या हो सकती है। जैसा मैंने कहा दोस्तों कि हिंदुस्तान में सबसे बड़ा आज की तारीख में टेंशन है हेल्थ कॉस्ट को लेके, हेल्थ केयर कॉस्ट। और प्रधानमंत्री जी ने भी कई बार इस बात को कहा है कि अगर घर में कोई बीमार पड़ जाता है तो इतना खर्चा हो जाता है कि वो व्यक्ति गरीबी में चला जाता है। उसको रोकने के लिए हेल्थ कॉस्ट को कंट्रोल करना जरूरी है। इसीलिए जनधन औषधि केंद्र जो है, जन औषधि केंद्र, वो बनाए गए ताकि दवाइयों का खर्चा कम हो, लेकिन इलाज का खर्चा, हॉस्पिटल्स का खर्चा कैसे कंट्रोल हो, अब इसका नंबर है। दोस्तों हिंदुस्तान में एक कानून है जिसकी चर्चा कोई नहीं करता। <coughs> वो इसलिए नहीं करते क्योंकि अगर उसकी चर्चा होती तो हॉस्पिटल के जो खर्चे हैं वो 10 साल पहले ही कम हो गए होते। लेकिन ना पॉलिटिकल पार्टीज ने उसकी चर्चा करी, अनफॉर्चुनेटली ना मीडिया ने करी। कहीं ना कहीं जो पैसे का दबाव है, प्राइवेट हॉस्पिटल्स का दबाव है, उसने सबके मुंह बंद किए हुए थे। दोस्तों हिंदुस्तान में एक कानून है, the clinical establishment registration and regulation act. ये 2010 में भारत की संसद ने पास किया था और उसमें यह कहा गया था कि जो कोई भी हॉस्पिटल है या मेडिकल स्टैब्लिशमेंट है उसके लिए कुछ मानदंड होंगे। इस कानून के तहत कुछ रूल बनाए गए। अब वो रूल क्या कहते हैं उसको समझना बहुत जरूरी है।
ये रूल जो बने हैं दोस्तों, ये इसलिए बने हैं कि कोई भी हॉस्पिटल किस तरह की सर्विस देगा, कैसी देगा, वहाँ एम्प्लॉयज कैसे होंगे, वहाँ का स्टैंडर्ड कैसे होगा, हाइजीनिक कंडीशंस क्या होगी, ये सारे मानदंड हर हॉस्पिटल के होने चाहिए। क्योंकि कोविड के समय हमने ये देखा था कि बहुत सारे हॉस्पिटल्स में ऑक्सीजन नहीं थी, कहीं पे दवाइयां नहीं थी, बेड्स की हालत खराब थी, स्टाफ नहीं था, वगैरह वगैरह। और आज भी अगर आप हॉस्पिटल्स में चले जाते हैं, हाइजीनिक स्टैंडर्ड्स नहीं होते वहां पे, यहाँ तक कि जो कैजुअलिटी डिपार्टमेंट है, और सुप्रीम हाई कोर्ट तक ने, Delhi High Court ने केजरीवाल को फटकार लगाई थी कि आज तक केजरीवाल सरकार ने दिल्ली में 1,30,000 करोड़ रुपए सिर्फ हेल्थ केयर के नाम पे खर्चे हैं, लेकिन इमरजेंसी वार्ड और कैजुअल वार्ड की इतनी बुरी हालत है कि वहां पे लोगों को लेटाने और इलाज करने की जगह नहीं। और केजरीवाल साहब बोलते हैं हमने वर्ल्ड क्लास सर्विस दी। ये हाई कोर्ट का ऑब्जर्वेशन है, मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप जाके उसको चेक कर सकते हैं। लेकिन आज इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या है? इंपॉर्टेंट मुद्दा यह है कि जो नया कानून है, जो जो पुराना कानून था 2010 का, अब सुप्रीम कोर्ट ने यह पूछा है कि भाई साहब इस कानून के तहत आपने स्टैंडर्ड्स बनाने थे, सब कुछ करना था, और साथ ही साथ आपको हॉस्पिटल की फीस भी तय करनी थी, आप क्यों नहीं कर पाए? ये इंटरेस्टिंग चीज है, क्योंकि एक नोटिफिकेशन भारत सरकार ने इशू किया था और वो मैं आपको पढ़ देता हूं ताकि आपको उसका रेफरेंस याद रहे, 23 मई 2012 को, और उसमें यह कहा गया था, in the exercise exercise of powers conferred by section 52 of Clinical Establishment Registration and Regulation Act 2010, the central government hereby makes the following rules. उन्होंने रूल बनाए, किसने? भारत सरकार ने। और उसका क्लॉज 9 क्या बोलता है नोटिफिकेशन का, इसको समझना जरूरी है। दोस्तों क्लॉज 9 ये बोलता है, other conditions for registration and continuation of medical establishment. Registration और अगर आप हॉस्पिटल हैं या क्लिनिकल फैसिलिटी हैं तो आपको किन बातों का ध्यान रखना होगा। For registration and continuation every clinical establishment shall fulfil the following conditions. उनको जो बातें मैं अब बताने वाला हूं ये माननी ही पड़ेंगी, नहीं तो उनका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगा। पहला, every clinical establishment shall display the rates charged for each type of service provided and facilities available for the benefit of patients as a, at a conspicuous place in a local as well as English language.
अगर आप बैंडेज कर रहे हैं तो कितना पैसा लेंगे, आई टेस्ट कर रहे हैं तो कितना पैसा लेंगे, इंजेक्शन लगा रहे हैं तो कितना पैसा लेंगे, अगर आप हार्ट सर्जरी कर रहे हैं तो कितना पैसा लेंगे। कहने का मतलब यह है कि आप जो जो सर्विसेज दे रहे हैं उसकी पूरी list with price local language और इंग्लिश दोनों में आपको अपने हॉस्पिटल के उन जगह पे दिखानी होगी, डिस्प्ले करनी होगी जहां पे आम आदमी उसको आसानी से पढ़ सके और देख सके। The clinical establishment shall charge the rates for each type of procedures and services within the range of rates determined and issued by central government from time to time in consultation with state government. मतलब केंद्र सरकार तय करेगी कि अगर आपको ब्लड ट्रांसफ्यूजन होना है तो कितने पैसे लगेंगे, अगर आपकी डेंटल सर्जरी होनी है तो कितने पैसे लगेंगे, अगर आपकी हार्ट ऑपरेशन होना है तो कितने पैसे लगेंगे, स्टंट लगना है तो कितने पैसे लगेंगे। हर चीज को सरकार तय करेगी एक रेंज में कि आप 10 से 15 ले सकते हैं। अगर छोटा हॉस्पिटल है तो शायद 10 ले लेगा, 5 स्टार हॉस्पिटल है तो कहेगा मैं 15 दूंगा, लेकिन एक रेंज होगी। ये नहीं हो सकता कि पेशेंट जमा हो गया और उसके बाद पता लगा जी 3 लाख रुपए का बिल आ रहा है। ये जो फ्रॉड चलता है प्राइवेट सेक्टर में, हॉस्पिटल सेक्टर में, जिसके कारण हर आदमी सहमा रहता है, ये पता नहीं लगता। आपका विजिटिंग चार्जेस होता क्या है प्राइवेट हॉस्पिटल्स में, बिल बनता है बड़े सर्जन के नाम पे और विजिट करने कौन आते हैं? जो ट्रेनी डॉक्टर्स होते हैं, जो इंटर्न्स होते हैं, वो आएंगे, टेम्परेचर देखेंगे और पता लगेगा 1500 रुपए विजिटिंग चार्जेस। किस बात के? डॉक्टर ने देखा था। कौन था डॉक्टर, कहाँ है नाम, जिसके नाम पे बिल फाड़ा जा रहा है उसको तो कभी पेशेंट ने देखा ही नहीं। ये बहुत कॉमन इन्फ्लेटेड मैनिपुलेटेड बिलिंग का कॉन्सेप्ट है प्राइवेट हॉस्पिटल्स में। फिर एक अचानक एक आदमी आएगा, जी डाइटिशियन की विजिट किसने मांगा था, लेकिन नहीं हम तो भेजते हैं डाइटिशियन, 5000 रुपए उसके लगा दो। फिर कोई आएगा फिजियोथेरेपिस्ट, एक वो आपके हल्का सा हाथ दबा के जाएगा, 3000 रुपए उसके जोड़ दो। इस तरह के बहुत काम होते हैं प्राइवेट हॉस्पिटल में। इसीलिए हर चीज को ट्रांसपेरेंट वे में रखना ये कानून है, लेकिन कोई फॉलो नहीं करता। आगे चलते हैं, फिर आपको और इंटरेस्टिंग चीज पता लगेगी। The clinical establishment shall ensure compliance of the standard treatment guidelines as may be determined and issued by central government or the state government as the case may be from time to time. अब आपका जो कंप्लायंस है स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट, वो क्या होगा? क्योंकि जब आपका स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट है, तो जब स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट डिफाइंड है मेडिकल साइंस में, उसके जब कॉस्ट डिफाइंड है तो आप एक्स्ट्रा नहीं ले सकते। अगर आप ट्रीटमेंट बदल रहे हैं, स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट नहीं ले रहे हैं, तो आपको जस्टिफिकेशन तो देना होगा, कागज पे लिखना होगा। अगर आप नहीं लिख रहे हैं तो मुश्किल है। अब डॉक्टर, आप कहते हैं कि सब डॉक्टर बताता नहीं है, कानून क्या बोलता है? The clinical establishment shall maintain and provide electronic medical records or electronic health records of every patient as may be determined and issued by the central government or state government as the case may be from time to time. आपको हर पेशेंट का इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड बनाना है और वो देना पड़ेगा पेशेंट को। आप ये नहीं कह सकते हम मेडिकल फाइल नहीं देते हैं, ये आपका अधिकार नहीं है। ये पेशेंट की प्रॉपर्टी है, उसका मेडिकल रिकॉर्ड कॉन्फिडेंशियल प्रॉपर्टी है उस पेशेंट की, ये उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी है, हॉस्पिटल नहीं रख सकता। आप रिकॉर्ड के लिए रखिए, पेशेंट को आप मना नहीं कर सकते। बहुत बार पेशेंट इस बात को लेकर परेशान होते हैं, पता नहीं क्या ट्रीटमेंट हुआ, पांच लाख का बिल आ गया, छह लाख का बिल आ गया, हमें तो कुछ समझ में नहीं आया। अब ये सब चीजें नहीं चलेंगी। Every clinical establishment shall maintain information and statistics in accordance with all other applicable laws for the time being in force and the rules made thereof, thereunder. मतलब आपको पूरा रखना पड़ेगा कि कितने हार्ट पेशेंट थे, कितने आई पेशेंट थे, कितनी इंजरीज थी, कितने अपेंडिक्स पेशेंट्स थे, जो भी थे, आपको रिकॉर्ड रखना पड़ेगा ताकि देश में ये तो पता लगे कि कहाँ पे किस शहर में कितनी तरह की कौन-कौन सी बीमारियां हो रही हैं। हो सकता है कि वहां पे कुछ ध्यान देने की जरूरत हो, हो सकता है वहां पानी खराब हो जिसके कारण ज्यादातर लोगों को स्टमक प्रॉब्लम हो रही है, यहाँ पॉल्यूशन इतना ज्यादा हो कि साहब लंग्स प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि there is a cause and effect relation. बीमारी का कारण कुछ ना कुछ तो होगा, जब आप रिकॉर्ड ही नहीं कर रहे तो पता कैसे लगेगा बीमारी क्यों हो रही है। इसीलिए ये जरूरी है। ये तो था कानून, लेकिन खुशखबरी क्या है दोस्तों? खुशखबरी है अब सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को तलब किया है कि आपने आज तक रेट्स क्यों नहीं तय किए, हॉस्पिटल्स मनमर्जी क्यों कर रहे हैं। अब ये पूछा गया है, अब सरकार को जवाब देना है। अब सरकार ने क्या बोला, जो रूल मैंने आपको पढ़ा, rule 9 of the rules of 2012, जो मैंने अभी आपके बारे में पढ़ा, इसमें जवाब देखिए सरकार ने क्या कहा। The rates cannot be determined by the central government unless there is a response from the state government and union territory. जब तक राज्य सरकारें नहीं बता रही हैं तब तक केंद्र सरकार कुछ नहीं कर सकती। ये बहाना था कोर्ट में केंद्र सरकार के द्वारा।
It was further stressed that through various communication have been addressed to the state government and union territories, there is no response and as such the rates could not be notified. मतलब हमने राज्य सरकारों को चिट्ठी लिखी और वो जी जवाब नहीं दे रहे हैं। मतलब अगर राज्य सरकारें जवाब नहीं देंगी तो देश का आम नागरिक पिसता रहेगा, लुटता रहेगा। ये है हमारी संवैधानिक जिम्मेवारियां। ऐसी राज्य सरकारों को क्यों बर्खास्त नहीं करना चाहिए? मैं एक सवाल रख रहा हूं, जो सरकारें अपने राज्य में अपने नागरिकों की सेहत के लिए चिंतित नहीं है, वो रोज सैकड़ों लोग लुटते हों in the name of fake billing या इन्फ्लेटेड बिलिंग, उनको कंट्रोल करने के लिए राज्य सरकारों के पास टाइम नहीं है। ऐसा नहीं है। हर काम को ना करने के पीछे भी एक लॉबी होती है। जैसे काम करवाने के लिए एक लॉबी होती है, इसी तरह से काम नहीं करवाने के लिए भी लॉबी होती है। और शायद आम जनता से ज्यादा वो लॉबी हावी, हावी है, क्योंकि उसके पास मनी पावर है। वो पॉलिटिशियंस को या सिस्टम्स को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। इस बात को हमें समझना होगा। अब सुप्रीम कोर्ट का एक पहले जजमेंट आया था, उसमें ये कहा क्या गया था, it is the duty of the state to provide medical assistance to the citizen. ये आपकी नैतिक जिम्मेवारी है, राज्य सरकार और केंद्र सरकार की जिम्मेवारी है। The act of 2010 has been enacted with the object of providing medical facilities to the citizens at affordable price. ये कानून लाया ही इसीलिए गया था क्योंकि 1996 के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि राज्य सरकारें और केंद्र सरकार आम आदमी की सेहत को बचाने के लिए जो हॉस्पिटल चल रहे हैं उनको कंट्रोल करने के लिए क्या कर रही है, इसीलिए ये कानून लाया गया था। The Union of India can not shirk away from its responsibility by merely stating that communication has been addressed to states and they are not responding. आपने चिट्ठी ली और जवाब नहीं आया और आप हाथ पे हाथ धर के बैठ गए। ये सवाल मोदी सरकार से किया गया है कि क्या आपने चिट्ठी लिखी और बैठ गए, कार्रवाई क्यों नहीं करी? इसीलिए अब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया अगर आप राज्य सरकारें अगर आपकी नहीं सुन रही हैं तो उन्होंने सेक्रेटरी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो हेल्थ सेक्रेटरी है उनको आदेश दिया है, आप मीटिंग बुलाइए, जाने की जरूरत नहीं है, बुलाने की जरूरत नहीं है, ऑनलाइन कर लीजिए, मीटिंग करिए और अगली हियरिंग तक जवाब चाहिए। अगली हियरिंग है 6 हफ्ते बाद, मार्च निकाल दीजिए, मिड अप्रैल सम टाइम या लेटेस्ट बाय अप्रैल हमें इस पे डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। अब सवाल यह है कि राज्य सरकारें क्या करेंगी? केंद्र सरकार ने एक इंटरेस्टिंग बात कही। केंद्र सरकार ने यह कहा है कि देखिए साहब, हमारे पास जो, अ, रेट लिस्ट है वो जो, अ, सीजीएचएस एम्पेनल्ड हॉस्पिटल्स हैं वहां हमने रेट तय की हुई है।
अगर चाहें तो हम उस रेट को नोटिफाई कर सकते हैं। इसका मतलब जो सरकारी कर्मचारियों के लिए जो हॉस्पिटल एम्पेनल्ड है और जहां पे सरकार अपने एम्प्लॉयज के लिए जो खर्चा देती है उसका रेट लिस्ट फिक्स है। केंद्र सरकार ने कहा कि आप चाहें तो हम वो नोटिफाई कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि दोस्तों अगले छह महीने, छह हफ्ते में अगर केंद्र सरकार की तरफ से कुछ नहीं आता है या राज्य सरकारें अगर सहमत नहीं होती हैं तो एक सजेशन ये दिया गया है कि as an interim measure is concerned, in the event of central government does not come out with the concrete proposal by the next hearing, court ने ये बोला है we will issue appropriate direction in this regard. और हो सकता है कि वो सारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स को ये कहे कि कल से आप सीजीएचएस के रेट्स फॉलो करेंगे, मनमर्जी नहीं चलेगी। दोस्तों सवाल अब इस बात का है कि क्या चुनाव से पहले मोदी सरकार देश हित में, जनता के हित में ये नोटिफाई कर पाएगी? इसका बहुत बड़ा चुनावी फायदा मिल सकता है मोदी सरकार को कि आपने हेल्थ कॉस्ट को कंट्रोल करवा दिया। अब देखना यह है कि क्या राज्य सरकार और मोदी सरकार में इच्छा शक्ति है, ये तो वक्त बताएगा। सुप्रीम कोर्ट ने तो इस बात का संज्ञान ले लिया, छह हफ्ते का टाइम दे दिया, कानून मैंने आपको पढ़ के बता दिया। आपको क्या लगता है दोस्तों, ये कंट्रोल जो इन्फ्लेटेड बिल्स हैं, समटाइम्स डाउटफुल बिल्स हैं, क्या ये कंट्रोल होने चाहिए या नहीं? क्या हिंदुस्तान में हेल्थ केयर अफोर्डेबल होनी चाहिए या नहीं? या इसको फ्री फॉर ऑल, जिसको जैसा चाहे वैसा बिल बनाए, जो चाहे वो चार्ज करे, ये होना चाहिए? क्योंकि बहुत सारे हॉस्पिटल्स को टैक्स कंसेशन मिलता है, बहुत सारे हॉस्पिटल्स ने सरकारी जमीन डिस्काउंटेड रेट पे ली है। तो क्या हॉस्पिटल सर्विसेज क्या इस तरह की मनमर्जी कर सकती हैं? आज सवाल इस बात का है। तो मुझे लगता है कि आप इस बात से सहमत होंगे कि जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा वो बिल्कुल सही कदम है, सही दिशा में कदम है। इसलिए आप इस वीडियो को सर्कुलेट करिए और इतना करिए कि देश का हर नागरिक जान जाए कि देश में कानून है, संसद ने कानून पास किया है, रूल बने हुए हैं, लेकिन राज्य सरकार और केंद्र सरकार अपना फर्ज पूरा नहीं कर रही। सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल गई तो ये इंटरवीन करना पड़ा। इस मुद्दे को रोकना नहीं है जब तक ये कानून इंप्लीमेंट नहीं हो जाता। इसलिए इस वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप क्या चाहते हैं कि ये नोटिफाई हो या नहीं हो, रेट्स कंट्रोल हो या ना हो, अपने जवाब कमेंट बॉक्स में लिखिए। फिर मुलाकात होगी एक और महत्वपूर्ण मुद्दे के साथ। तब तक अपनी सेहत का ध्यान रखिएगा। फिलहाल वंदे मातरम।